जय हिंद दोस्तों। तो दोस्तों आज की वीडियो में चर्चा करेंगे 27 मार्च Current Affairs 2024। तो दोस्तों डेली Current Affairs से जुड़ने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हर कोई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो दोस्तों जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं क्वेश्चन नंबर एक। क्वेश्चन नंबर एक है, हाल ही में आयोजित सैंतालीसवें कोलकाता पुस्तक मेले में थीम देश कौन रहा? हाल ही में आयोजित सैंतालीसवें कोलकाता पुस्तक मेले में थीम देश कौन रहा? आपके सामने चार ऑप्शन है, A UK, B Brazil, C Australia, D Russia. इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा यूके। ठीक है, इसके बाद हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। क्वेश्चन है, हाल ही में भीमराव अंबेडकर की प्रतिमा स्टैचू ऑफ सोशल जस्टिस का किस राज्य में अनावरण किया गया? हाल ही में भीमराव अंबेडकर की प्रतिमा स्टैचू ऑफ सोशल जस्टिस का किस राज्य में अनावरण किया गया? आपके सामने चार ऑप्शन है, A Karnataka, B Andhra Pradesh, C Telangana, D Tamil Nadu. इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा आंध्र प्रदेश। ठीक है, इसके बाद हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में कनुमा त्यौहार, हाल ही में किस राज्य में कनुमा त्यौहार मनाया गया? आपके सामने चार ऑप्शन है, A Kerala, B Tamil Nadu, C Telangana, D Karnataka. इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा तेलंगाना। ठीक है, इसके बाद हम आते हैं क्वेश्चन नेक्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में विंग्स इंडिया 2024 में सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डे का पुरस्कार किसने जीता? ठीक है, हाल ही में विंग्स इंडिया 2024 में सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डे का पुरस्कार किसने जीता? आपके सामने चार ऑप्शन है, ए बेगमपेट हवाई अड्डा, बी बेंगलुरु हवाई अड्डा, सी लखनऊ हवाई अड्डा, डी कोची हवाई अड्डा। इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा बेंगलुरु हवाई अड्डा। ठीक है, इसके बाद हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। क्वेश्चन है, हाल ही में भारत का पहला ग्राफिन केंद्र किस राज्य में स्थापित किया गया? हाल ही में भारत का पहला ग्राफिन केंद्र किस राज्य में स्थापित किया गया? आपके सामने चार ऑप्शन है, A Kerala, B Karnataka, C Tamil Nadu, D Telangana. इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा वो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा केरल। ठीक है, इसके बाद हम आते हैं क्वेश्चन नेक्स्ट पर। क्वेश्चन नेक्स्ट है, हाल ही में विश्व टेबल टेनिस प्रतियोगिता में खिताब जीतने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी कौन है? हाल ही में विश्व टे-, टेबल टेनिस प्रतियोगिता में खिताब जीतने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी कौन है? आपके सामने चार ऑप्शन है, A Manika Batra, B Ankita Das, C Sreeja Akula, D Poulomi Ghatak. इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा?
इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा वो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा श्रीजा अकुला। ठीक है, श्रीजा अकुला इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद हम आते हैं क्वेश्चन नेक्स्ट पर। क्वेश्चन नेक्स्ट है कन्वर्जेशन कन्वर्जेशन विद औरंगज़ेब नामक नामक उपन्यास किसने लिखा? कन्वर्जेशन विद औरंगज़ेब नामक उपन्यास किसने लिखा? आपके सामने चार ऑप्शन है, A Charu Nivedita, B Nandini Krishnan, C Raghuram Rajan, D Ashwini Kumar. इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा वो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा चारू निवेदिता। ठीक है, इसके बाद हम आते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पर। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, हाल ही में जाति आधारित जनगणना शुरू करने वाला दूसरा राज्य कौन सा है? हाल ही में जाति आधारित जनगणना शुरू करने वाला दूसरा राज्य कौन सा है? आपके सामने चार ऑप्शन है, A Bihar, B Andhra Pradesh, C Jharkhand, D Orissa. इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आंध्र प्रदेश। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद हम आते हैं क्वेश्चन नेक्स्ट पर। क्वेश्चन नेक्स्ट है, हाल ही में किसने अगले पाँच वर्षों के लिए आईपीएल का टाइटल स्पॉन्सरशिप हासिल किया है? हाल ही में किसने अगले पाँच वर्षों के लिए आईपीएल का टाइटल स्पॉन्सरशिप हासिल किया है? आपके सामने चार ऑप्शन है, A Tata, B IDFC first bank, C Mastercard, D Vivo. इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा वो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा टाटा। ठीक है, इसके बाद हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। क्वेश्चन है, हाल ही में किस मंदिर में गोल मेले का आयोजन किया गया? हाल ही में किस मंदिर में गोल मेले का आयोजन किया गया? आपके सामने चार ऑप्शन है, ए केदारनाथ मंदिर उत्तराखंड, बी जगन्नाथ मंदिर उधमपुर, सी स्वर्ण मंदिर अमृतसर, डी काशी विश्वनाथ मंदिर वाराणसी। इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा वो एक ऑप्शन बी हो जाएगा जगन्नाथ मंदिर उधमपुर। ठीक है, इसके बाद हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। क्वेश्चन ग्यारह, हाल ही में नौ साल बाद पारंपरिक भैंसों की लड़ाई मोहजूज मोहजूज का आयोजन कहाँ हुआ? हाल ही में नौ साल बाद पारंपरिक भैंसों की लड़ाई मोहजूज का आयोजन कहाँ हुआ? आपके सामने चार ऑप्शन है, A Mizoram, B Manipur, C Assam, D Nagaland. इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा वो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा असम। ठीक है, इसके बाद हम आते हैं क्वेश्चन नेक्स्ट पर। क्वेश्चन नेक्स्ट है, हाल ही में पक्के पाग पक्के पाग हॉर्नबिल फेस्टिवल का आयोजन कहाँ किया गया? हाल ही में पक्के पाग हॉर्नबिल फेस्टिवल का आयोजन कहाँ किया गया? आपके सामने चार ऑप्शन है, A Manipur, B Nagaland, C Assam, D Arunachal Pradesh. इन चारों ऑप्शन से कौन सा ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, वो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश। ठीक है, इसके बाद हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, क्वेश्चन तेरह, हाल ही में फर्टिलाइजिंग द फ्यूचर नामक पुस्तक किसने लिखी है? हाल ही में फर्टिलाइजर फर्टिलाइजिंग द फ्यूचर नामक पुस्तक किसने लिखी है? आपके सामने चार ऑप्शन है, A Mansukh Mandaviya, B Purushottam Rupala, C Amit Shah, D Jagdeep Dhankhar. इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, वो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा मनसुख मंडाविया। मनसुख मंडाविया इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद हम आते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह। क्वेश्चन नंबर चौदह है, हाल ही में असम ब्रेव हार्ट लचित लचित बरफुकन पुस्तक किसने लिखी है? आपके सामने चार ऑप्शन है, doctor Mansukh Mandaviya, B Arup Kumar Dutta, C Manoj Mukund Naravane, D Raghuram Rajan. इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, वो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा अरूप कुमार दत्ता। ठीक है, इसके बाद हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, क्वेश्चन नंबर पंद्रह, हाल ही में शिक्षा मंत्रालय ने कितने वर्षों से कम आयु के विद्यार्थियों के कोचिंग केंद्र में प्रवेश पर रोक लगा दी है? हाल ही में शिक्षा मंत्रालय ने कितने वर्षों से कम आयु के विद्यार्थियों के कोचिंग केंद्र में प्रवेश पर रोक लगा दी है? आपके सामने चार ऑप्शन है, ए बारह वर्ष, बी चौदह वर्ष, सी सोलह वर्ष, डी अट्ठारह वर्ष। इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सोलह वर्ष। ठीक है, इसके बाद हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। क्वेश्चन है, विंटर यूथ ओलंपिक्स 2024 में किस एकमात्र भारतीय खिलाड़ी ने हिस्सा लिया? विंटर यूथ ओलंपिक्स 2024 में किस एकमात्र भारतीय खिलाड़ी ने हिस्सा लिया? आपके सामने चार ऑप्शन है, A Sheetal Devi, B Sahil, C Atirit, D Satyendra. इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा साहिल। ठीक है, इसके बाद हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, क्वेश्चन नंबर सत्रह, स्टीड फास्ट डिफेंडर 2024 युद्ध अभ्यास का आयोजन किसके द्वारा किया गया? स्टीड फास्ट डिफेंडर 2024 युद्ध अभ्यास का आयोजन किसके द्वारा किया गया? आपके सामने चार ऑप्शन है, A Japan, B Russia, C चीन, डी नाटो। इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा?
इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा नाटो, ठीक है। इसके बाद हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। क्वेश्चन नेक्स्ट है, <clears throat> हाल ही में डब्ल्यू एच ओ ने किस देश को मलेरिया मुक्त घोषित कर दिया गया? हाल ही में डब्ल्यू एच ओ ने किस देश को मलेरिया मुक्त घोषित कर दिया गया? आपके सामने चार ऑप्शन है, A Cape Verde, B Bhutan, C Nepal, D कोई नहीं। इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा केप वर्दे, ठीक है। इसके बाद हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। हाल ही में सऊदी अरब के रियाद में जोय अवार्ड से 2024 में सम्मानित होने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी? हाल ही में सऊदी अरब के रियाद में जोय अवार्ड से 2024 में सम्मानित होने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी? आपके सामने चार ऑप्शन है, A Sudha Murty, B Deepika Mishra, C Divya Kirti Singh, D Alia Bhatt. इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा वो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा आलिया भट्ट। तो दोस्तों डेली करंट अफेयर से जुड़ने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। Thank you.